नमस्कार, मैं प्रिया। आज है 16 सितंबर। चले जानते हैं बिहार की 25 बड़ी खबरों को। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने दरभंगा में एम्स खोलने की दी मंजूरी। दरभंगा वासियों को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक और बड़ी सौगात दी है, जिसके तहत केंद्र सरकार ने दरभंगा में एम्स खोलने की मंजूरी दे दी है। आपको बता दें, दरभंगा में एम्स स्थापित करने की मांग सालों से की जा रही थी। दरभंगा में एम्स बारह करोड़ रुपए की लागत से बनाई जाएगी। अगले चार साल में दरभंगा में बनकर यह तैयार हो जाएगी। दरभंगा में एम्स के बनाए जाने से मिथिलावासी और उत्तर बिहार को काफी ज्यादा फायदा मिलेगा। सरकार की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार नवनिर्मित अस्पताल में सात सौ बेड से अधिक सुविधा मुहैया करवाई जाएगी। वहीं इस बाबत बिहार के जल संसाधन मंत्री संजय झा ने ट्वीट करके प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का धन्यवाद व्यक्त किया है। बिहार में Covid-19 प्रभावितों की संख्या पहुंची एक लाख इकसठ हजार के पार। बिहार में Covid-19 प्रभावितों की संख्या बढ़ती जा रही है। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से बीते दिन के पिछले 24 घंटे में जारी किए गए अपडेट के अनुसार कुल मिलाकर पंद्रह सौ पचहत्तर नए मरीजों की पुष्टि की गई है, जिसके बाद प्रभावितों की संख्या बढ़कर एक लाख इकसठ हजार एक सौ एक पर पहुंच गई है। वहीं अगर हम प्रभावित जिलों की संख्या की बात करें तो अररिया में पचहत्तर, अरवल में चौबीस, Aurangabad में उनतीस, बांका में बत्तीस, बेगूसराय में छत्तीस, Bhagalpur में बहत्तर, भोजपुर में तेरह, बक्सर में चौदह, दरभंगा में उनतीस, पूर्वी चंपारण में तिरपन, Gaya में उनचालीस, गोपालगंज में चौवालीस, jamui में तैंतीस, jehanabad में चौदह, kaimur में पांच, katihar में तिरपन, khagaria में उन्नीस, kishanganj में बयालीस, lakhisarai में अड़तीस, madhepura में तैंतीस, madhubani में इकतालीस, munger में सोलह, muzaffarpur में संतावन, nalanda में बहत्तर, nawada में पच्चीस, patna में एक सौ तिरासी, purnea में सतहत्तर, rohtas में अट्ठाईस, saharsa में बयालीस, samastipur में बीस, saran में पैंतालीस, shiekhpura में उन्नीस, sheohar में बारह, sitamarhi में इकतीस, siwan में बीस, supaul में सौ, vaishali में पच्चीस, पश्चिम चंपारण में बासठ। वहीं दूसरी तरफ Covid-19 से ठीक होने वाले मरीजों की संख्या में भी लगातार बढ़ोतरी देखी जा रही है। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से बीते दिन शाम चार बजे तक जारी किए गए अपडेट के अनुसार कुल मिलाकर एक लाख छियालीस हजार पांच सौ तैंतीस मरीज ठीक हो चुके हैं। वहीं आठ सौ छत्तीस लोगों की जान जा चुकी है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने भूजल स्तर पर सोचने की कही बात। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने मंगलवार को अपना बयान जारी करते हुए पानी की उपलब्धता को जरूरी बताते हुए भूजल स्तर पर सोचने की बात की है। उन्होंने कहा है कि पर्यावरण की रक्षा के लिए भी हमें लोगों को ध्यान में देने की जरूरत है कि वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा बिहार के नगर विकास की सात योजनाओं के उद्घाटन और शिलान्यास कार्यक्रम में भाग लेते हुए मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने उक्त बातें कही है। इसके आगे उन्होंने कहा कि लोगों को शुद्ध जल मिलना बहुत ही जरूरी है। प्रधानमंत्री से आग्रह करते हुए उन्होंने आगे कहा कि चौबीस घंटे पीने के पानी की आपूर्ति करना सही है या नहीं, इस पर विचार करने की जरूरत है। बिहार बीएड संयुक्त प्रवेश परीक्षा का एडमिट कार्ड हुआ जारी। बिहार बीएड संयुक्त प्रवेश परीक्षा का एडमिट कार्ड जारी कर दिया गया है। मिली जानकारी के अनुसार ललित नारायण मिथिला यूनिवर्सिटी दरभंगा ने बीते दिन बीएड कोर्स में नामांकन के लिए संयुक्त प्रवेश परीक्षा के एडमिट कार्ड को जारी कर दिया है। जिन अभ्यर्थियों ने परीक्षा के लिए आवेदन किया है वो ललित नारायण मिथिला यूनिवर्सिटी की आधिकारिक website Bihar dot C E T B E D dash I M M U dot I N पर जाकर लॉगिन कर सकते हैं और एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। वहीं आपको बता दें कि बिहार के सरकारी और गैर सरकारी कॉलेज में बीएड कोर्स में नामांकन के लिए संयुक्त प्रवेश परीक्षा बाईस सितंबर को होगी।
patna में बन रहे एयरपोर्ट को जल्द एक्टिव किए जाने की उठी मांग। जनता दल यूनाइटेड की राज्यसभा सांसद रामचंद्र प्रसाद सिंह ने बीते दिन राज्यसभा में एयरक्राफ्ट संशोधन बिल 2020 का समर्थन किया है। उन्होंने राज्यसभा में patna में बनने वाले नए एयरपोर्ट के मामले को भी जोर शोर से उठाया है। उन्होंने अपने भाषण में राज्य के अन्य हिस्सों के एयरपोर्ट को प्रभावी बनाने पर जोर दिया है। उन्होंने इस बिल को देश की हवाई सेवाओं के विकास और बेहतरी के लिए जरूरी बताया है। इसके साथ ही उन्होंने कहा है कि वो दिन दूर नहीं जब दूरगामी सोच को प्रदर्शित करता है, जिसमें मिलने वाली शक्तियों को एयरक्राफ्ट, पैसेंजर्स की संरचना और सुरक्षा का विशेष रूप से बढ़ावा करना चाहिए। अब एक क्लिक में आसानी से जान सकेंगे बिहार में Covid-19 से जुड़ी जानकारी। Covid-19 के माहौल में इससे जुड़ी हर खबर आसानी से यूजर को उनके फोन में ही मिल जाएगी। इसके लिए बिहार सरकार के स्वास्थ्य विभाग की तरफ से संजीवन मोबाइल ऐप की लॉन्च किया गया है। इस ऐप को प्ले स्टोर के माध्यम से आसानी से डाउनलोड किया जा सकता है। बिहार में Covid-19 संबंधित सभी जानकारी अब आसानी से इसकी मदद से मिल सकेगी। आपको बता दें, Sanjeevan app को इस तरह से डिजाइन किया गया है कि इसके माध्यम से Covid-19 संक्रमण से बचाव के उपाय, जांच, उपचार, स्वास्थ्य संस्थानों की सूची और दूसरे महत्वपूर्ण जानकारी आसानी से ली जा सकती है। इतना ही नहीं, Covid-19 जांच के लिए यहां स्वयं पंजीकरण भी किया जा सकता है। नजदीकी जांच केंद्र की जानकारी भी मिल जाएगी। चुनाव आयोग ने बिहार के 12 दलों को अलॉट किया नया सिंबल। बिहार में पप्पू यादव की पार्टी जन अधिकार पार्टी को केंद्रीय चुनाव आयोग ने नया चुनाव चिन्ह मुहैया करवा दिया है। 2020 के बिहार विधानसभा चुनाव में जन अधिकार पार्टी का चुनाव चिन्ह कैंची होने वाला है। वहीं चुनाव आयोग ने जनतांत्रिक लोकहित पार्टी को टेलीविजन, जनता आम जनता पार्टी राष्ट्रीय को चप्पल, हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा सेक्युलर को पैन, लोकतांत्रिक जन स्वराज पार्टी को कैरम बोर्ड, भारतीय लोक जन नायक पार्टी को रोड रोलर, राष्ट्रीय जन पार्टी को रोबोट, राष्ट्रीय जन विकास पार्टी को बेबी वॉकर, हिंदुस्तानी संपूर्ण आजाद पार्टी को balloon, Republican Party of India राष्ट्रीय को दूरबीन और मजदूर एकता पार्टी को हैंड कार्ट चुनाव चिन्ह दिया गया है। बिहार में फिशरीज कोर्स करने वाले सीधे बहाली के जरिए बनेंगे अधिकारी। बिहार में इंडस्ट्रियल फिश एंड फिशरीज की पढ़ाई करने वाले छात्रों को अब सीधे अफसर की उपाधि दी जाएगी। मिली जानकारी के अनुसार इससे छात्र मछली उत्पादन के क्षेत्र में तो सफल होंगे ही, उत्पादकों को सरकार की योजना और तकनीकी जानकारी भी मिल पाएगी। बिहार पशु एवं मत्स्य संसाधन सेवा भर्ती नियमावली 2007 में संशोधन कर बिहार पशु एवं मत्स्य संसाधन सेवा भर्ती संशोधित नियमावली 2020 के प्रारूप को हरी झंडी मिल चुकी है। इसके साथ ही निरीक्षक एवं मत्स्य प्रसार पर्यवेक्षक पद को मदद से विकास पदाधिकारी में समायोजन कर दिया गया है, जिसके बाद एसडीओ की तैनाती प्रखंडों में होगी। Covid-19 पर हाईकोर्ट ने बिहार सरकार से फिर पूछे सवाल। patna हाईकोर्ट लगातार Covid-19 के मामले को लेकर सरकार से सवाल जवाब करती आई है। हालांकि सरकार की तरफ से अभी तक हाईकोर्ट को पर्याप्त जवाब नहीं मुहैया करवाया गया है। उसके बाद अब तक एक बार फिर से 18 सितंबर को सुनवाई होगी। कोर्ट ने राज्य सरकार से बिहार के सभी सरकारी मेडिकल कॉलेज में सिटी स्कैन मशीन लगाई है या नहीं, इस बारे में पूछा है। इसके साथ ही दिनेश कुमार सिंह और अन्य की जनहित याचिका पर चीफ जस्टिस संजय करोल की खंडपीठ ने मामले की सुनवाई की है। आपको बता दें, हाईकोर्ट ने राज्य सरकार को 24 जुलाई को दिए गए मुद्दों पर विस्तृत जानकारी देने का निर्देश दिया है।
आज बिहारी पहचान में हम बात करेंगे चंद्रावती देवी की। चंद्रावती देवी भारतीय फिल्म अदाकारा थी जिन्होंने कई फिल्मों और बंगाली सिनेमा में काम किया है। उन्हें चंद्रमुखी में उनके किरदार के लिए बखूबी पहचान मिली थी। इसके साथ ही 1935 में देवदास ने भी उन्हें लोगों ने खूब सराहा था। फिल्मों की दुनिया में अपना अपना अभिनय दिखाने वाली चंद्रावती देवी का जन्म उन्नीस अक्टूबर उन्नीस सौ नौ को बिहार में हुआ था। वहीं उनतीस अप्रैल उन्नीस सौ बानवे में उन्होंने दुनिया को अलविदा कह दिया था। उसके बाद पहली फिल्म उन्नीस सौ उनतीस में बनाई गई थी जिसका नाम प्यारी था। उनकी देविका बोस में भी उन्होंने काम किया है। इसके साथ ही उन्होंने कई फिल्मों में काम किया है और अभी तक अपने फिल्मी करियर में 50 से ज्यादा फिल्मों में काम कर चुकी हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने की बिहार को जलापूर्ति और सीवर से जुड़ी 543 करोड़ रुपए की योजनाओं की सौगात। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मंगलवार को बिहार की जलापूर्ति और सीवर से जुड़ी 543.28 करोड़ की अलग अलग परियोजनाओं का उद्घाटन और शिलान्यास करके एक बार फिर से सौगात दे दी है। यह परियोजनाएं केंद्र की नमामि गंगे और अमृत योजना से जुड़ी हुई है, जिससे पटना के बेऊर और करमलीचक सीवर ट्रीटमेंट प्लांट के अलावा siwan, छपरा, munger, जमालपुर, muzaffarpur से जुड़ी परियोजनाएं शामिल है। आपको बता दें, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बीते दिन सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट का उद्घाटन करने का ऐलान किया है। पीएम ने और करमलीचक सीवरेज ट्रीटमेंट प्लांट का उद्घाटन कर दिया है। गांधी सेतु के समानांतर बनेगा चार लेन पुल। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक बार फिर से बिहार के लोगों को सौगात देकर गांधी सेतु के समानांतर फोर लेन पुल के निर्माण का रास्ता साफ कर दिया है, जिसके बाद 21 सितंबर को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी खुद इसकी नींव रखने वाले हैं। इस कार्यक्रम को लेकर सभी प्रशासनिक तैयारियां लगभग पूरी की जा चुकी है। गांधी सेतु के पश्चिमी दिशा में बनने वाले इस पुल के निर्माण में 2926 करोड़ रुपए लागत का प्रोजेक्ट तैयार हो गया है, जिसकी जिम्मेदारी कॉन्ट्रैक्ट एसपी सिंगला को दी गई है। इसके साथ ही पथ निर्माण विभाग के सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार प्रधानमंत्री दिल्ली से इसका शिलान्यास करने वाले हैं। Bigg Boss fame Deepak Thakur के गाने में नए अवतार में नजर आएंगे डीजीपी Gupteshwar Pandey. बिहार पुलिस के डीजीपी Gupteshwar Pandey जल्द ही Bigg Boss fame Deepak Thakur के गाने में नजर आने वाले हैं। Gupteshwar Pandey दीपक ठाकुर के म्यूजिक एल्बम में रॉबिनहुड का किरदार निभाते हुए देखे जा सकते हैं, जिसका नाम होगा रॉबिनहुड बिहार के। दीपक ठाकुर ने ट्वीट करके अपने अपकमिंग एल्बम के बारे में जानकारी दी है। म्यूजिक वीडियोज में डीजीपी Gupteshwar Pandey के साथ दीपक ठाकुर भी नजर आने वाले हैं। हालांकि Gupteshwar Pandey के इस रूप को देखकर काफी फैंस एक्साइटेड हैं और सोशल मीडिया पर जमकर रीट्वीट भी कर रहे हैं। चुनाव आयोग ने सोशल मीडिया के दुष्प्रचार का जवाब देने का किया ऐलान। आगामी विधानसभा चुनाव को ध्यान में रखते हुए साथ ही चुनाव में सोशल मीडिया के महत्व को समझते हुए चुनाव आयोग ने अहम आदेश जारी कर दिया है, जिसके तहत चुनाव आयोग ने साफ तौर पर कहा है कि सोशल मीडिया में किसी भी नेता या राजनीतिक पार्टी के बारे में भ्रम फैलाना अब किसी के लिए आसान नहीं होगा। इसको लेकर आयोग ने प्रशासन की वेबसाइट पर फैक्ट चेक के लिंक से आसानी से इस पर प्रतिबंध लगा दिया है, क्योंकि कोई भी मतदाता किसी भी खबर या पोस्ट की सच्चाई आयोग या संबंधित जिले की वेबसाइट के साथ फैक्ट चेकिंग लिंक पर जाकर पता कर सकेगा।
बिहार में आकाशीय बिजली गिरने की वजह से पंद्रह लोगों की गई जान। बिहार में आकाशीय बिजली गिरने की वजह से पंद्रह लोगों की जान चली गई है। आपदा विभाग की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार गोपालगंज में तीन, भोजपुर में तीन, rohtas में तीन, saran में दो, kaimur में दो और vaishali में दो लोगों की जान चली गई है, जिसको लेकर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने गहरी शोक संवेदना व्यक्त की है। इसके पहले बीते दिन राज्य के उत्तर पूर्वी भाग के एक दो जगह पर बारिश भी दर्ज की गई थी। बिहार के सरकारी स्कूल के बत्तीस शिक्षकों के फर्जी प्रमाण पत्र आए सामने। बिहार के सरकारी स्कूल के शिक्षकों पर कई बार उंगली उठाई गई है। इसी क्रम में एक बार फिर से फर्जी प्रमाण पत्र पर शिक्षकों के प्रमोशन करने का मामला सामने आया है। patna जिला शिक्षा पदाधिकारी को हाल ही में मिली जानकारी के अनुसार patna के बत्तीस प्रधानाध्यापकों को शो कॉज मांगा गया है। patna के जिला शिक्षा पदाधिकारी ने पत्र लिखकर बत्तीस मध्य विद्यालय के प्रधानाध्यापकों को जवाब देने को कहा है। पत्र में साफ तौर पर कहा है कि अब तक कई पत्रों के माध्यम से आप सभी के स्नातकोत्तर की उपाधि विनियायक मिशन विश्वविद्यालय तमिलनाडु एवं महात्मा गांधी विश्वविद्यालय मेघालय से पत्राचार के माध्यम से प्राप्त किया गया है, जिसे यूजीसी ने तेईस अगस्त दो हज़ार तेरह को ही अमान्य करार कर दिया है। दीपाली ने बिहार में भोजपुरी इंडस्ट्री का गढ़ बनाने की कही बात। दीपाली सहाय ने हाल ही में बिहार को लेकर अपनी प्रतिक्रिया जाहिर की है, जिसके तहत ईटीवी भारत से बातचीत करते हुए उन्होंने अपने नए गाने बम्बई में काबा गाने को लेकर दीपाली सहाय ने कहा है कि यह मुंबई में स्ट्रगल करने वालों की असली जिंदगी के चरितार्थ करता है। मैं बिहार के patna की रहने वाली हूँ, लेकिन पिछले चौदह साल से मुंबई में स्ट्रगल कर रही हूँ। उन्होंने बताया है कि ऐश्वर्या निगम के साथ उनके इस गीत को अपने ही घर पर फिल्माया गया है। दीपाली का मानना है कि अगर बिहार में रोजगार के अवसर हो तो कोई बाहर नहीं जाना चाहेगा। आपको बता दें, मनोज बाजपेयी की पहले भोजपुरी रैप को दीपाली सहाय ने खुद की आवाज देते हुए जो एक्सप्रेशन दिए हैं, उसकी वजह से सोशल मीडिया पर धूम मचा दी गई है। कोसी और मथुरा के लोगों का सपना होगा सच। लगभग छियासी साल के बाद कोसी और मिथिलांचल के लोगों का सपना सच होने जा रहा है। मिली जानकारी के अनुसार कोसी नदी पर बनने वाले रेल महासेतु पर ट्रेन का ट्रायल सफल होने के बाद अब जल्द ही ट्रेनों का परिचालन शुरू होने वाला है। कोसी नदी पर बने इस रेल महासेतु पर ट्रेनों का ट्रायल सफल होने के बाद अब जल्द ही ट्रेनें दौड़नी शुरू हो जाएंगी। इस नए पुल पर जो बीते महीनों में ट्रेनों के परिचालन की टेस्टिंग की जा चुकी है। इस महीने सेतु के ट्रेनों का परिचालन शुरू होते ही उत्तर बिहार के पिछड़े और दूरस्थ गांव का लगभग छियासी साल पुराना सपना सच हो जाएगा, जिसके बाद आसानी से यात्री यात्रा कर पाएंगे। एशिया का पहला डॉल्फिन रिसर्च सेंटर तीस करोड़ की लागत में patna में होगा निर्मित। मंगलवार को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तरफ से बिहार में अर्बन इंफ्रास्ट्रक्चर से जुड़ी पाँच सौ तैंतालीस करोड़ के लागत से परियोजनाओं का उद्घाटन किया गया। शिलान्यास के लिए आयोजित वर्चुअल समारोह में उप मुख्यमंत्री सुशील कुमार मोदी भी मौजूद थे, जहां उन्होंने प्रोजेक्ट डॉल्फिन की घोषणा के लिए प्रधानमंत्री को धन्यवाद देते हुए कहा कि patna विश्वविद्यालय के दो एकड़ परिसर में तीस दशमलव पाँच दो करोड़ की लागत में एशिया का पहला डॉल्फिन रिसर्च सेंटर की स्थापना की जा रही है। उन्होंने आगे कहा, साल दो हजार उन्नीस के सर्वेक्षण के अनुसार पूरे देश में कई डॉल्फिन पाई गई हैं, जिसमें से आधी संख्या बिहार में पाई गई है। सुल्तानगंज के कहलगांव के साठ किलोमीटर क्षेत्र को विक्रमशिला गंगे डॉल्फिन सेंचुरी घोषित किया गया है।
चुनाव आयोग की टीम ने महिला और प्रवासी मजदूरों को वोटर लिस्ट में जोड़ने के लिए मुहिम चलाने का जारी किया आदेश। चुनाव आयोग की टीम इन दिनों बिहार दौरे पर है। वहीं मंगलवार को टीम ने Bhagalpur शहर में बारह जिलों में के डीएम और तेरह जिलों के एसपी के साथ चुनाव की तैयारियों की समीक्षा की है। इस दौरान हर जिले के डीएम और एसपी से अपने जिले में चुनावी तैयारियों का डेटा पावर प्रेजेंटेशन देकर बताया गया है। इसके साथ ही kishanganj जिले से इसकी शुरुआत की गई है और Bhagalpur जिले के सबसे आखिरी में समीक्षा की गई है। सुबह नौ बजे से दोपहर एक बजे तक समीक्षा के बाद आयोग की टीम हेलीकॉप्टर से Gaya के लिए रवाना हो गई थी। Covid-19 के बढ़ते प्रभाव के कारण मलमास मेला हुआ रद्द। राज्य सरकार ने इस साल Covid-19 के कारण मलमास मेले के आयोजन पर ब्रेक लगा दिया है। Covid-19 ने अपनी जद में इस बार मलमास मेले को भी ले लिया है। इस मेले का आयोजन 18 सितंबर से 16 अक्टूबर तक किया जाना था, लेकिन अब ऐसा कुछ भी नहीं हो पाएगा। बावजूद इसके राजगीर तपोवन तीर्थ रक्षार्थ पंडा कमेटी द्वारा ध्वजारोहण कार्यक्रम की परंपरागत औपचारिकता को पूरा करने की तैयारी की जा रही है। सिर्फ चुनिंदा लोगों को ही आमंत्रित किया गया है। आगामी विधानसभा चुनाव को ध्यान में रखते हुए नीतीश कुमार के लिए जदयू ने जारी किया नया गाना। आगामी विधानसभा चुनाव को ध्यान में रखते हुए मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के लिए जदयू ने नया गाना जारी किया है, जिसके तहत राजधानी patna में जदयू ने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के व्यक्तित्व और पंद्रह साल के कामकाज पर आधारित वीडियो जारी किया है। वहीं पार्टी की तरफ से इस गीत को जारी कर दिया गया है, जो कि मगही भाषा में है। मगही भाषा में गाने में बिहार के मुख्यमंत्री को विकास पुरुष बताने की कोशिश की गई है। पिछले पंद्रह साल में बिहार ने काफी तरक्की की है। वहीं गाने के बोल कुछ इस प्रकार है: कदम कदम बढ़ावा हो, विकास गीत गावा हो, नीतीश जी के सपना के बिहार तू बनावा हो। ऑस्ट्रेलियाई तेज गेंदबाज ने जसप्रीत बुमराह को लेकर दिया अपना बयान। भारतीय क्रिकेट टीम के तेज गेंदबाज जसप्रीत बुमराह ने अपनी प्रतिभा से तीनों फॉर्मेट में धाक जमाई है। सटीक बॉलिंग के कारण और अपने हुनर की वजह से बल्लेबाज उनकी गेंद पर खेलने से पहले सौ बार सोचते हैं और उनको शानदार गेंदबाजों की सूची में गिनते हैं। वहीं आईपीएल में ही गेंदबाज मुंबई इंडियंस की तरफ से खेलने वाले हैं। ऑस्ट्रेलियाई गेंदबाज जेम्स पैटिंसन ने बुमराह को लेकर बीते दिन अपनी प्रतिक्रिया जारी की है, जिसके तहत उन्होंने जसप्रीत बुमराह को सर्वश्रेष्ठ गेंदबाज बताया है। उनके अनुसार भारत के जसप्रीत बुमराह दुनिया में टी ट्वेंटी क्रिकेट के सर्वश्रेष्ठ गेंदबाज रह चुके हैं और गेंदबाजों के साथ काम करना एक अलग ही अनुभव है। बिहार के सात जिलों में बिजली गिरने की जताई गई संभावना। मौसम विज्ञान विभाग ने पूर्वी चंपारण, पश्चिमी चंपारण, kishanganj, Araria, katihar, supaul और samastipur जिले में बिजली गिरने की संभावना जताई है। मौसम विभाग ने अगले चार दिनों तक इसकी तरह की आशंका पूरे बिहार के लिए बताई है, ताकि लोग सतर्कता के साथ काम करते रहें और आकाशीय बिजली गिरने के समय में कहीं बाहरी इलाके में ना फंसे। मौसम विभाग केंद्र की माने तो बिहार में अगले चार दिनों तक बारिश हो सकती है। इसके साथ ही कई जगह पर हल्की तो कहीं मध्यम बारिश दर्ज की जा सकती है। बिहार, उत्तर बिहार के कई जिलों में तेज बारिश और आकाशीय बिजली गिरने की संभावना जताई गई है।
बिना इंटरनेट यूज किए आसानी से इस्तेमाल कर सकते हैं गूगल मैप। मौजूदा समय में गूगल मैप्स का इस्तेमाल बड़ी संख्या में यूजर करते हैं। स्मार्टफोन में मिलने वाली जीपीएस सर्विस की मदद से न सिर्फ आप कहीं भी पहुंच सकते हैं बल्कि अपने लोकेशन को शेयर कर सकते हैं, बल्कि बिना किसी दिक्कत के मार्क की गई लोकेशन पर भी जा सकते हैं। अगर आप किसी नई जगह पर हैं तो गूगल मैप सबसे काम के नेविगेशन टूल्स में से गिना जाता है, उसमें से एक हो सकता है। वहीं ज़रूरी नहीं कि हर बार गूगल मैप के नेविगेशन सर्विस के लिए आपकी मदद कर पाए, खासकर ऐसी स्थिति में जब आपके स्मार्टफोन में इंटरनेट एक्सेस ना किया जाए हो। मगर बिना इंटरनेट के इस्तेमाल के आसानी से गूगल का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके लिए आपको स्मार्टफोन में गूगल मैप ऐप को ओपन करना होगा। इसके बाद टॉप लेफ्ट में दिख रहे अपने प्रोफाइल फोटो पर टैप करें और ऑफलाइन सेलेक्ट करें। इसके बाद सेलेक्ट पर टैप करें और वो जगह चुने जहां आप जाने वाले हैं, जिसके बाद आप डाउनलोड हो जाएगा और उसके बाद आप ऑफलाइन भी एक्सेस इसे आसानी से कर सकेंगे। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा उनके नाम है गोविंद कुमार, पंकज कुमार, साहिल कुमार, विकास यादव, विजय कुमार, दीपक कुमार, अनुप कुमार, सौरभ कुमार गोस्वामी, वीडियो नवीन कुमार, रवि रंजन कुमार, राकेश कुमार, रंजन गौतम कुमार, पंकज कुमार, सोमनाथ कुमार, बिट्टू कुमार, अशफाक राज, मुन्ना पंडित, शशिकांत कुमार, सौरभ कुमार, रेखा रॉय, सुनील कुमार, कुणाल कुमार। आप इसी तरह हमारे सवालों का जवाब देते रहे। हम हर दिन वीडियो के अंत में आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार अब तक भारतीय क्रिकेट टीम में सर्वश्रेष्ठ गेंदबाज कौन रहा है? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। अगर आप ये वीडियो हमारा यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। और अगर आप ये वीडियो हमारा फेसबुक पर देख रहे हैं तो इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।